Hello everyone, welcome to Unacademy. I am Priya Verma, Deputy Collector, MPPSC 2017 rank 4 और मैंने ethics के लिए कुछ टॉपिक कवर किया है, तो आइए हम नया लेसन शुरू करते हैं।
देखिए, इसका जो पहला वाला लेसन है उसमें हम देख चुके हैं नैतिक दुविधा क्या होती है और सामान्यतः किस प्रकार की नैतिक दुविधा को लोक प्रशासन में जो लोक सेवक वर्क कर रहे हैं उन्हें देखना पड़ता है। ठीक है, अब यहाँ पर कुछ ऐसे संस्थान हैं, कुछ निजी संस्थान भी होते हैं जिन्हें कुछ नैतिक दुविधा को देखना पड़ सकता है। तो ठीक है, हम वो भी देख लेते हैं। सामान्य नैतिक दुविधा से अलग निजी क्षेत्र में लाभ पर आधारित कुछ दुविधाएं होती हैं। ठीक है, लाभ कमाने के लिए जो निजी संस्थान होते हैं वो हमेशा लाभ कमाने के लिए कार्य करते हैं और लाभ कमाने के चक्कर में कहीं ऐसा तो नहीं हो रहा है कि वो जो भी नैतिक मूल्य है उन्हें भूलते जा रहे हैं। तो एक तरफ तो लाभ हो रहेगा इसमें कि एक तरफ हमें लाभ मिल रहा है और एक तरफ ये रहेगा कि एक तरफ किसी नैतिक मूल्य का हनन हो रहा है। तो दोनों में से किसे चुने, क्योंकि जो पहली प्रायोरिटी रहती है निजी कंपनियों की वो रहता है लाभ। ठीक है, तो नैतिक मूल्य को चुने या लाभ को चुने, इसके बीच में उनके बीच में हमेशा द्वंद्व चलता है। ठीक है, अब जो निजी संस्थान रहते हैं उन्हें भी हमने दो पार्ट में डिवाइड किया है। एक तो कंपनी या फिर जो मालिक रहता है उसकी तरफ से क्या क्या दुविधाएं मालिक को आती है और कर्मचारियों को किस प्रकार की नैतिक दुविधाओं का सामना करना पड़ता है। देखिए, एक बात आप याद रखिए कि जो मैंने लेसन 1 डाला है, लेसन 1 के ही जस्ट आगे का पार्ट है ये। ठीक है, तो आप नोट डाउन करिए, नोट्स बनाइए और जो भी मैं पढ़ा रही हूँ वो लाइन टू लाइन आप पढ़ते रहिए। ठीक है, मालिक की दुविधाएं, मालिक क्या दुविधा में रहेगा? कर्मचारी की विवशता और बेरोजगारी को देखकर ओवर टाइम करवाएं और बदले में उसको अधिक लाभ नहीं देना। ठीक है, क्योंकि वो जो अधिक लाभ रहेगा वो कौन रखेगी? कंपनी रखेगी। अब क्योंकि कर्मचारी तो बेरोजगार है, विवश है, तो हम उससे ज्यादा काम करवाएंगे भी तो वो ये नहीं बोल सकता कि वो नौकरी छोड़कर चला जाएगा, क्योंकि वो मजबूर है और वो नौकरी छोड़ नहीं सकता है। ठीक है, तो कर्मचारी रोजगार अनुपलब्धता के कारण अतिरिक्त वेतन की मांग नहीं करेंगे। ठीक है, तो ये करें या ना करें, ठीक है, एक तरफ क्या है हमारा लाभ है और एक तरफ क्या है कि हम कर्मचारियों का शोषण कर रहे हैं, तो वो हमारे नैतिक मूल्य में शामिल नहीं है। कंपनी का लाभ अधिकतम स्तर पर ले जाने की कोशिश करना अथवा लाभ को सीमित कर सामाजिक दायित्व की पूर्ति पर बल करना। कंपनी के ही लाभ को देखते रहना, उसको अधिक से अधिक करने की दिन प्रतिदिन कोशिश करते रहना, तो क्या हम ये करेंगे या फिर लाभ को सीमित करके सामाजिक दायित्व की पूर्ति करेंगे?
क्योंकि जो भी कंपनीज खुली हुई है सोसाइटी में, तो सोसाइटी के प्रति भी उनकी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। ठीक है, जैसे कि एक उदाहरण के द्वारा समझाया है कि किसी परियोजना पर लाभ 10 रुपए का होता है, सॉरी 10 लाख का होता है और 10% पर्यावरण की क्षति हो रही है। कोई परियोजना हमारी कंपनी ने लगाई और उस पर लाभ 10 लाख का हो रहा है, किंतु 10% हानि हो रही है पर्यावरण को। दूसरी कंडीशन है कि हम 2% की पर्यावरण क्षति करें और 5 लाख रुपए ही लाभ कमाएं। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा लाभ कम हो जाएगा लेकिन पर्यावरण की जो क्षति है वो भी 2% पर चली जाएगी। तो इन दोनों में से कौन सा चूज करें, क्योंकि पहली जो प्रायोरिटी रहती है हमारी मालिकों की, कंपनियों की, वो हमेशा लाभ पर रहती है, तो ज़्यादा से ज़्यादा लाभ के बारे में सोचते हैं। तो यहाँ पर उनके लिए ये द्वंद्व की स्थिति, दुविधा की स्थिति बनती है। ठीक है, नेक्स्ट है, अगर कर्मचारी के हितों और व्यापक सामाजिक हितों में टकराव होता है तो किसे प्राथमिकता दी जानी चाहिए। कर्मचारी का हित है एक तरफ और एक तरफ सामाजिक हित है। ठीक है, अब जैसे कि आपकी कंपनी में बहुत सारे कर्मचारी वर्क कर रहे हैं और उन्हें 5 AC 3 water cooler लगवाने हैं। ठीक है, क्यों लगवाने? क्योंकि गर्मी का मौसम है तो आपको कर्मचारियों को सुविधा देनी है, क्योंकि आप कर्मचारियों का ही चाहते हैं। लेकिन आपकी कंपनी किसी ऐसे स्थान पर है जहां पर बिजली की सीमित आपूर्ति है और अगर आपने 5 AC और 3 वाटर कूलर लगा लिए तो दूसरी जगहों पर बिजली की आपूर्ति कम हो जाएगी, जिससे कुछ घरों में तो बल्ब और पंखे भी नहीं चल पाएंगे। तो आप सामाजिक हित को अपनाएं या फिर आपके कर्मचारियों को, तो इस स्थिति में हम किस हित को वरीयता दें, ये कंपनी की या मालिक की दुविधा रहती है। ठीक है, नेक्स्ट, यदि दो कर्मचारियों में से एक अधिक योग्य है किंतु वो कम नैतिक है। ठीक है, योग्यता बहुत है, उसने बहुत पढ़ाई कर रखी है, उसको प्रैक्टिकल नॉलेज भी बहुत ज़्यादा है, लेकिन नैतिक कम है, मतलब मान लीजिए कि वो ईमानदार नहीं है लेकिन योग्य ज़्यादा है। योग्य का अर्थ यहाँ पर इन the sense यहाँ पर ये रहेगा कि उसे ज़्यादा नॉलेज है, जो भी आपकी कंपनी जिस पे फील्ड में वर्क करती है उस चीज़ का ज़्यादा नॉलेज है, लेकिन वो ईमानदार नहीं है। दूसरी चीज़ क्या है कि एक व्यक्ति जिसको नॉलेज कम है, ज्ञान कम है, लेकिन ज़्यादा ईमानदार है, तो इसमें से हम किसे चुने, तो ये हमारे सामने द्वंद्व की स्थिति बन जाएगी। अब है कि एक ग्राहक को अपने उत्पादकों की सारी अच्छाइयों के साथ साथ सारी कमियां भी ईमानदारी से बताई जानी चाहिए या नहीं, क्योंकि अच्छाई तो हम देखते हैं, हमेशा ऐड आते हैं टीवी पे, हम हमेशा देखते हैं कि उसमें सब अच्छी अच्छी बातें ही बताई जाती हैं। जो भी टर्म्स एंड कंडीशंस होते हैं वो हमेशा बहुत जल्दी जल्दी या तो बोल दिए जाते हैं या नीचे के एक बॉक्स में इतनी चीटी अक्षर में लिखे रहते हैं कि हमें समझ में नहीं आते। तो वो चीज़ अपने ग्राहकों से शेयर करें या नहीं कि हमारा जो प्रोडक्ट है इसमें अच्छाई के साथ साथ क्या बुराई है वो भी हम इसमें बता दें।
नेक्स्ट है, यदि कोई कंपनी सभी कर ईमानदारी से नहीं चुकाती है, विशेषकर तब जब प्रतिस्पर्धी कंपनी कर चोरी करके अपने उत्पादन कम दर पर बाजार में उपलब्ध करा रही हो। ठीक है, हमको पता है कि एक ही प्रकार के प्रोडक्ट बेचने वाली बहुत सारी कंपनीज होती हैं और उन कंपनीज में कंपटीशन रहता है। तो एक कंपनी ऐसी है जो कर नहीं चुका रही है, ठीक है। अब हमारे सामने ये दुविधा है कि हम कर चुकाएं या ना चुकाएं, क्योंकि वो दूसरी जो कंपनी है वो कर नहीं चुका रही है और जो पैसा बच रहा है उस पैसे से वो कम कम प्राइस पर मार्केट में सामान बेच रहे हैं, तो हमारा जो कंपटीशन है उसके कारण बढ़ रहा है। ठीक है, तो हम ये चीज करें या ना करें। ठीक, तो अभी तो हमने देखा, जो हमने जो भी अभी देखा वो था मालिकों की या फिर कंपनी की तरफ से क्या क्या नैतिक दुविधाएं हो सकती हैं। अब कुछ नैतिक दुविधाएं होती है जो कि कर्मचारियों की होती है। अपना हित बनाम कंपनी का हित, अपना खुद का हित देखें और या फिर जिस कंपनी में काम कर रहे हैं उनका हित देखें। ठीक है, अपना खुद का हित देखेंगे तो वो काम चोरी करेंगे, मक्कारी करेंगे, क्योंकि उनको जो वेजेस मिलता है, डे वेजेस मिलता है, तो वो इस तरीके से काम करेंगे। ठीक है, लेकिन कंपनी का हित देखेंगे तो पूरी ईमानदारी से वर्क करेंगे। तो वो दोनों में से क्या करें। कर्मचारियों का उच्च अधिकारियों से अच्छा संबंध बनाना या अपने कार्य पर ध्यान देना। या तो उच्च अधिकारियों से अच्छे संबंध बना के रखें तो आपको कभी भी डांट फटकार नहीं पड़ेगी, आपको किसी भी चीज के लिए सुनना नहीं पड़ेगा। या फिर अपने कार्य पर ध्यान देना, जो भी हम कार्य कर रहे हैं वो इस तरीके से करें, ईमानदारी से करें कि कोई नौबत ही ना आए किसी बड़े अधिकारी की डांट खाने की। तो इन दोनों में से हम क्या करें। ठीक है, नेक्स्ट है, कंपनी के सबसे महत्वपूर्ण अधिकारी या कर्मचारी होने के बाद यदि कोई प्रतिस्पर्धी अधिक आर्थिक लाभ दे तो उसकी आपकी निष्ठा किसके प्रति होगी। ठीक है, आप किसी कंपनी में काम कर रहे हैं, बहुत सालों से काम कर रहे हैं, वहाँ के बहुत महत्वपूर्ण अधिकारी बन गए, कर्मचारी हो गए हैं, और आपको एक दूसरी कंपनी आती है और आपको ऑफर देती है कि यहाँ पर जितना भी पेमेंट मिल रहा है हम उससे आपको 25% ज़्यादा पेमेंट देंगे और आप हमारी कंपनी में आ जाइए। तो आप क्या करेंगे? एक तरफ तो आपको लाभ मिल रहा है और दूसरी तरफ यह है कि आप अपनी कंपनी से प्यार करते हैं, आप अपनी कंपनी में बहुत महत्वपूर्ण पद पर हैं। तो इन दोनों में से आप किसे चुनें? तो इस तरीके से अगर आपको क्वेश्चन आता है नैतिक दुविधा का, तो अगर आपसे पूछता है प्रशासन के संबंध में तो आप लेसन 1 में जो मैंने बताया वो लिखिए। अगर आपसे ओवरऑल पूछता है तो आप फिर सभी चीज उसको डिस्क्राइब कर सकते हैं। ठीक है।